दोस्तों, क्या आपके भी मोबाइल का फ़ोन स्टोरेज जल्दी फुल हो जाता है? या फिर अगर आप कोई ऐप डालते हैं या फिर कोई वीडियो डाल रहे हैं तो आपके फ़ोन में स्पेस ही नहीं बचती, इसके वजह से आपका मोबाइल हैंग होता है। ऐसे काफ़ी सारे लोगों की समस्या थी और काफ़ी सारे लोगों ने मुझे मैसेज किया और पूछा कि सर इसका कोई सोल्यूशन बताए। तो चलो आज के इस वीडियो में मैं आपको, अगर आपका फ़ोन स्टोरेज फुल हो जाता है तो आपको उसे कैसे खाली करना है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Imperial Technical इस यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि अगर हमारा फ़ोन स्टोरेज फुल हो जाता है तो उसे हम कैसे खाली करें और हमारी स्पेस बढ़ाते रहे। तो चलो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको आ जाना है आपके प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में आप सर्च करिए फाइल्स बाय गूगल। जैसे आप फाइल्स बाय गूगल ये टॉपिक सर्च कर लेते हैं या ये ऐप सर्च कर लेते हैं तो आपके सामने एक ऐप दिखाई देगा फाइल्स बाय गूगल। ये गूगल का एप्लीकेशन है, इसको आप सिंपल अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लीजिए कर लीजिए। देखिए दोस्तों, ये जो एप्लीकेशन है ये ऑलरेडी सभी के मोबाइल में इंस्टॉल रहता है, लेकिन काफ़ी ऐसे पुराने मोबाइल्स है जिनमें ये एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं रहता। तो आप सबसे पहले इसे इंस्टॉल कर लीजिए। ये मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, इसे मैं डायरेक्टली ओपन कर रहा हूँ। पहले मैं इसे अपडेट कर देता हूँ, एक्चुअली अपडेट नहीं था, सो इसे मैंने अभी अभी अपडेट कर दिया है। अब ये एप्लीकेशन जो है ये भी इसे मैं अभी ओपन करने जा रहा हूँ। देख सकते हैं ये एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। ओपन होने के बाद ये जो एप्लीकेशन है आपको इस तरीके से दिखाई देगा। तो आप देख सकते हैं कि इसमें क्या-क्या ऑप्शंस है, मैं आपको वन बाय वन बता रहा हूँ, वही प्रोसेस आपको फॉलो करनी है। सबसे पहले आप सामने देखिए जंक फाइल्स लिखा है और टोटल जंक फाइल्स मेरे पास 1.82 जीबी है और ये जंक फाइल्स मेरे कोई काम की नहीं है। तो सबसे पहले इसे क्लीन कर दीजिए। ये क्लीन और क्लियर कर देते हैं आप तो देखिए आपका ऑलरेडी 1.82 जीबी जैसे मेरा जो एक्स्ट्रा रिमेनिंग स्पेस था वो खाली हो गया, वैसे आपका भी हो जाएगा। देन उसके बाद आप देख पा रहे हैं डिलीट डुप्लीकेट्स, मतलब हमारे एक्चुअली होता क्या है, हमारे स्टोरेज में डुप्लीकेट फाइल्स भी होती है। तो जैसे आप सिलेक्ट डुप्लीकेट्स पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं मेरे पास काफ़ी सारी ऐसी डुप्लीकेट फाइल्स है। तो मैं अगर यहाँ ऑल डुप्लीकेट्स पे क्लिक कर दूँ तो जितनी भी जो डबल डबल फाइल्स है वो सारी सिलेक्ट हो जाएगी और आप उसे यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। तो ये मेरी लगभग 9 फाइल्स थी, ये सारी डिलीट हो चुकी है। ठीक है, अब इसके बाद ऐसे बहुत सारे, जैसे आपको स्क्रीनशॉट डिलीट करना है तो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद ये है सबसे main delete large large file. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर मैंने मैंने इसे सिलेक्ट कर दिया तो ये जितनी भी मेरे पास जो लार्ज फ़ाइल है वो सारी फाइल्स यहाँ पे शो हो रही है। अब मुझे करना क्या है, तो सबसे पहले आपको एक काम करना है, ये जो ऊपर थ्री लाइंस है इस पर आप आके सॉर्ट कर देना है। अगर आप सॉर्ट में लार्जेस्ट फर्स्ट करेंगे तो क्या होगा, जो सबसे बड़ी फाइल है ये ऊपर आ जाएगी। सो इस तरीके से आपके अगर वो फाइल यूज़ में नहीं है तो आप उस फाइल को क्या कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं ये अभी एक, मैं तो चाहूँ तो मैं सभी डिलीट कर सकता हूँ जो मुझे नहीं चाहिए होगी, मैंने इसे रिमूव कर दिया, मूव टू बिन। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, सारी फाइल्स को ऐसे वन बाय वन डिलीट कर सकते हैं। तो ये एक फाइल डिलीट हो गई। ऐसे आप देख सकते हैं कई सारे हमारे जो स्टोरेज में फोल्डर्स बने होते हैं वो सारे फोल्डर्स यहाँ पे आपको मिलेंगे। आपको जो भी डेटा डिलीट करना है वो आप इजीली डिलीट कर सकते हैं। अब एक सबसे ज़रूरी जो बात है वो ये कि अभी जो आपने डेटा डिलीट किया है वो आपके मोबाइल से या आपके स्टोरेज से परमानेंटली डिलीट नहीं हुआ है, उसे आपको डिलीट करना है। एंड उसे डिलीट करने के लिए आपको सबसे पहले ये जो ऊपर थ्री लाइन्स है इस पर क्लिक करना होगा। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं बीन, बीन में मेरा टोटल 4.9 जीबी डेटा सेव है, मतलब ये मेरे फ़ोन मेमोरी में ही है। इसे आप ओपन करके आप इस बीन को क्या कर दीजिए, डिलीट कर दीजिए। यहाँ से ऑल आइटम्स पे सिलेक्ट करके एंड इसे डिलीट कर दीजिए एंड अगेन डिलीट। अब देखना कि अब आपका जो मोबाइल है काफ़ी हद तक उसका जो स्टोरेज है वो खाली हो चुका है। तो इस तरीके से आप इस ऐप के माध्यम से, जो कि गूगल का ही ऐप है, सभी एंड्रॉयड फ़ोन में ये इजीली अवेलेबल हो जाएगा। अगर आप इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड करते हैं तो आप अपने मोबाइल का जो अनयूज डाटा है या फिर एक्स्ट्रा का डेटा है वो आप डिलीट कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों कि ये आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद अगर आया तो आप एक लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। Thank you, thank you so much.